Illegible, illegible, I double L E G I B L E, I double L E G I B L E. Illegible का अर्थ होता है अस्पष्ट, अपठनीय, गिचपिच, दुर्वाच्य, अपाठ्यता या अस्पष्टता। अस्पष्ट, अपठनीय, गिचपिच, दुर्वाच्य, अपाठ्यता या अस्पष्टता। तो जो चीज़ अस्पष्ट नहीं हो, पढ़ने योग्य नहीं हो, उसको हम Illegible बोलते हैं। एग्जाम्पल से समझते हैं। Her signature is totally illegible, उसका हस्ताक्षर पूरी तरह से अपठनीय है, मतलब वह पढ़ने योग्य नहीं है। तो इस सेंटेंस में Illegible का अर्थ है अपठनीय, मतलब उसे पढ़ा नहीं जा सकता, इतना अच्छे से नहीं लिखा हुआ। एक और एग्जाम्पल से समझते हैं। Her signature is almost illegible, उसका हस्ताक्षर लगभग अस्पष्ट है, मतलब कुछ कुछ पढ़ा जा सकता है, लेकिन ऑलमोस्ट का मतलब होता है लगभग। तो Illegible का अर्थ है इस सेंटेंस में अस्पष्ट, मतलब पढ़ा नहीं जा सकता है, पूरा पूरा नहीं पढ़ा जा सकता। अब आइए Illegible का एंटोनिम है, हम सब भी जानते हैं, लेजिबल, लेजिबल।
अपनी इंग्लिश को और बेहतरीन बनाने के लिए शेयर, सब्सक्राइब एंड लाइक करें and start now because tomorrow never comes. Channel पर और बहुत सारे वीडियोज हैं और प्लेलिस्ट बने हुए हैं, जाकर उनका फ़ायदा उठाइए, स्पेशली 365 डेज प्लेलिस्ट।